मुझे conceive नहीं हो रहा है। क्या प्रॉब्लम मुझमें या मेरे पति में है? डॉक्टर से जो आपको रिपोर्ट्स मिलते हैं वो सारे नॉर्मल है, बट फिर भी आप conceive नहीं कर पा रहे हो। conceive बहुत लोग कर लेते हैं, बट इससे ये सिग्निफाई नहीं होता कि उनका बच्चा बहुत हेल्दी ही होगा। आप ये चार आसन कर लो, आप प्रेग्नेंट हो जाओगे। आप ये चार प्राणायाम कर लो, आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी, आप कम्प्लीटली फर्टाइल हो जाओगे। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जो प्रॉब्लम है वो आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम में नहीं है, प्रॉब्लम कहीं और है और आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। आपने ये बातें अपने इर्द गिर्द ज़रूर सुनी होंगी। मैं दो साल से conceive करने की कोशिश कर रही हूँ पर नहीं हो रहा है। मेरे सात IVF cycles फेल हो चुके हैं। मैं तीन आईयूआई कर चुकी हूँ, लेकिन मुझे conceive नहीं हो रहा है। क्या प्रॉब्लम मुझमें या मेरे पति में है? ये सही जानकारी मुझे कौन देगा? मैं ऐसा क्या करूँ जिससे मैं नेचुरली conceive कर पाऊँ? क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं? हेलो, नमस्ते, मेरा नाम Sidhanta है। मैं एक fertility योगा कोच हूँ एंड इन सारे सवालों के जवाब आज मैं यहाँ पे आपको इस टॉक में देने वाली हूँ। हर दिन मेरे पास ऐसी कई औरतें आती हैं जिनको नेचुरली conceive करना है पर किसी भी वजह से वो नहीं कर पा रही। एंड जब मैं उनसे पूछती हूँ क्या आपकी नींद अच्छी है, वो कहते हैं नहीं। जब मैं पूछती हूँ आपके खाने पीने के टाइमिंग्स कैसे हैं, क्या आप जंक फूड खाते हैं, तो उनका जवाब होता है कि सोने का कोई हिसाब नहीं है एंड खाने पीने के टाइमिंग्स काम की वजह से बहुत इरेटिक होते हैं। फिर मैं उन्हें पूछती हूँ कि आप एक्सरसाइज करते हैं, फिर वो किसी भी फॉर्म की एक्सरसाइज हो, उनका जवाब होता है मुझे समय ही नहीं मिलता। अब सवाल ये है कि क्या आपके पास समय नहीं है या वो समय मैनेज नहीं हो पा रहा है। दुनिया में कई औरतें हैं जो मेरे पास आती है अलग-अलग प्रॉब्लम्स लेके। उनको पीसीओडी है, पीसीओएस है, एंडोमेट्रोसिस है, फाइब्रॉइड्स है और किसी किसी को कम्प्लीटली अनएक्सप्लेन्ड infertility है। यानी कि डॉक्टर से जो आपको रिपोर्ट्स मिलते हैं वो सारे नॉर्मल है, बट फिर भी आप conceive नहीं कर पा रहे हो। यहाँ पे मैं दो चीज़ें बताना चाहूँगी। नंबर एक, अभी हम जिस समय में जी रहे हैं, sometimes normal reports are not enough. जो भी रेंज आपको दी गई है आपके हेल्थ पैरामीटर्स की, we need to try and be on the optimum side of those metrics. यानी कि आपका जो थायराइड है, for example, which is the most common cause जिस वजह से आप conceive नहीं कर पा रहे हो, मे बी रिपोर्ट्स में वो कम्प्लीटली नॉर्मल आ सकता है, but there is something called the OAT axis, जहाँ पे आपके ओवरीज, आपके अड्रीनल्स और आपका थायराइड ये कॉन्स्टेंटली एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं for its proper functioning and regulation.
तो जब आपकी लाइफस्टाइल ठीक नहीं होती, आप खुद का ध्यान नहीं रख रहे होते, ये ओट एक्सिस जो है वो धीरे धीरे वीक होने लगती है, जिस वजह से सारे सिम्टम्स मिलके आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आ जाते हैं। तो जो प्रॉब्लम है वो आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम में नहीं है, प्रॉब्लम कहीं और है और आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, बहुत बार ऐसे होता है कि थायराइड की वजह से आपको केमिकल प्रेगनेंसीज होती है। अब ये क्यों होता है? क्योंकि थायराइड ने जितना कम्युनिकेशन करना चाहिए आपके ओवरीज से वो इनफ नहीं होता, जिस वजह से आपका प्रोजेस्ट्रॉन नहीं बढ़ता एंड उस वजह से या तो मिस्ड मिसकैरेज हो जाता है या तो वो प्रेगनेंसी एस्टैब्लिश ही नहीं होती। अब इसमें आप खुद के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को तो नहीं दोष दे सकते, ना खुद को। सो प्रॉब्लम वहाँ नहीं है, प्रॉब्लम आपके थायराइड में है। अगर हमें उसको फिक्स करना है तो हमें हमारा विटामिन डी इंटेक बहुत अच्छा चाहिए। दूसरा, हमें हमारा मेटाबॉलिज्म पे काम करना है, क्योंकि थायराइड जो है ये हमारे मेटाबॉलिज्म एंड बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करता है। सो, अगर थायराइड जैसी कोई प्रॉब्लम है which is blocking your fertility, उसके लिए सबसे पहले है कि आपको नींद पे काम करना है। अब बहुत लोग ये भी बोलेंगे कि मैं कोशिश बहुत करती हूँ लेकिन मैं जल्दी सो नहीं पाती। इट्स अंडरस्टैंडेबल, क्योंकि आज हमारे स्ट्रेस लेवल्स इतने ज़्यादा हाई हैं कि माइंड को अनवाइंड करना बहुत मुश्किल हो गया है। लेकिन यहाँ पे एक बहुत सुंदर प्रैक्टिस है which is called yoga nidra. Yoga nidra एक ऐसी टेक्निक है जिससे आपका ब्रेन एक एज ऑफ स्लीप तक जाता है, लेकिन आपकी बॉडी बहुत डीप रेस्ट में चली जाती है, जैसे कि आप बहुत गहरी नींद में सो रहे हो। और इससे आपका सारा एंडोक्राइन सिस्टम, नर्वस सिस्टम धीरे-धीरे रिलैक्स होने लगता है। अगर आप बहुत स्ट्रेस में हो तो ऐसा हो सकता है कि योग निद्रा करते करते ही आपको तुरंत नींद लग जाए और बहुत गहरी नींद लगे। अब आप सोचो कि जो आपका ग्रोथ हार्मोन है, जो एसेंशियली आपके सारे हार्मोन्स को कंट्रोल करता है, और उसे एक्टिवेट होने के लिए नींद की ज़रूरत है, तो सोना कितना इम्पोर्टेंट है। जिस मोमेंट पे आपकी नींद अच्छी हो गई, आपकी एपेटाइट रेगुलेट होगी, तो आपको क्रेविंग्स नहीं होंगे, क्योंकि poor sleep is an indicator of really poor gut health. जैसे ही आपकी गट हेल्थ इंप्रूव हुई, जो भी आप खा रहे हो वो बहुत अच्छे से ना सिर्फ डाइजेस्ट होगा बट असिमिलेट एंड अब्जॉर्ब होगा। तो जहाँ पे जिन धातुओं को जो नरिशमेंट मिलनी चाहिए वो धीरे-धीरे मिलने लगेगी एंड वही जाके कम्युनिकेट करेगी आपकी पेल्विक हेल्थ में भी। एक बात याद रखो, हॉर्मोन्स खाने से बनते हैं। Food on its micro level are is also chemicals. तो जो भी हम खा रहे हैं उसी से हॉर्मोन्स बनते हैं। इसीलिए हमारी डाइट ना सिर्फ हेल्दी बट थोड़ी बैलेंस्ड होना बहुत ज़रूरी है, specially in cases of thyroid, PCOD, PCOS. जिस मोमेंट पे आपकी प्लेट बैलेंस हो गई एंड जब आपकी अग्नि प्रज्वलित हो गई, तो वो सारे nutrients are going to turn into very good hormones. जैसे ही आपके ये पैरामीटर्स इंप्रूव हो गए, the healthiest couple on the planet, उनको भी छः महीने लगते हैं कंसीव करने के लिए नेचुरली। जब बात आती है infertility की, ऐसा क्यों हो रहा है आजकल कि we only target the female, कि उसी में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। मैं मेरी इतनी सालों की प्रैक्टिस में एक बहुत कॉमन चीज़ देखती आ रही हूँ एंड इस टॉक के माध्यम से मैं थोड़ी सी जागरूकता फैलाना चाहूँगी इस बारे में। male infertility ये बहुत रियल है, स्पेशली आज के समय में जब infertility कॉमनली बहुत बढ़ते जा रही है, तो हम ये मेल फैक्टर इग्नोर क्यों कर देते हैं? एट द सेम टाइम हमें पता है कि males go through a lot more stress at work place, emotionally also हमें पता भी नहीं है कि वो क्या इश्यूज खुद ब खुद ओवरकम करते हैं और क्या चीज़ें सप्रेस करते हैं। तो think about the chronic and जो डेली बेसिस पे ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस डेवलप होता है उनके शरीर में। इसी तरह का केस एक मेरे पास आया जब वो औरत फूट फूट के मेरे पास रो रही थी अपने कंसल्टेशन कॉल में। उस औरत ने अपने ज़िंदगी के दो साल गवा दिए सिर्फ दवाइयाँ खाते हुए, और पता नहीं उस डॉक्टर के मन में भी क्यों नहीं आया कि चलो हस्बैंड का भी टेस्ट करा लेते हैं। दो साल बाद जब उन्होंने हस्बैंड का टेस्ट कराया तो उसमें स्पर्म मॉर्फोलॉजी बहुत वीक थी। क्या आप सोच सकते हो कि उस औरत पे क्या बीत रही होगी? और अब उनको और समय देना पड़ेगा जब तक उसके हस्बैंड की हेल्थ पूरी सी ठीक नहीं हो जाती और वो एक साथ मिलके इस जर्नी पे नहीं आ जाते। Garbh Sanskar के पहले दो संस्कार है गर्भशोधन एंड उसी के साथ साथ बीज शोधन। गर्भशोधन जो स्त्री करती है एंड बीज शुद्धि जो मेल पार्टनर करता है, एंड उसके बाद होती है गर्भधारणा। तो शोधन में हम करते क्या हैं? Basically the couple is advised to go through panchakarma, जिससे शरीर के सारे धातु क्लेंस, डिटॉक्स होके रिवाइटलाइज हो जाते हैं। शरीर की नाड़ियों में, ऑर्गन्स में बहुत ताकत आने लगती है। सो, सबसे पहले है शुद्धि, क्लेंजिंग। उसके बाद बहुत स्पेसिफिक डाइट है, जैसे for males it's very good to have उड़द दाल के लड्डू, पॉपी सीड्स, डेट्स, इसी के साथ साथ if you consume shatavari and some very potent herbs जो अवेलेबल है स्पेसिफिकली आपके शुक्र धातु यानी आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम को और बेहतर और ताकतवर बनाने के लिए, something as simple as pomegranate, अनार, इसको आयुर्वेद में स्पेसिफिक टू fertility बहुत उच्च स्थान दिया गया है। सो, अगर कपल गर्भशोधन और बीज शोधन इन पे काम कर ले तो गर्भधारणा बहुत आसानी से हो जाती है। एंड सिर्फ गर्भधारणा नहीं होती, आपके मिसकैरेज के चांसेस भी कम हो जाते हैं, जिस वजह से आप एक फुल टर्म प्रेगनेंसी के लिए प्रिपेयर कर सकते हो। शरीर का तैयार होना, मन का तैयार होना, इसका इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है गर्भ संस्कार में, क्योंकि जब पहले से आप स्ट्रांग होगे तब आपकी प्रेगनेंसी वो पूरी जर्नी बहुत स्ट्रांग होगी। तो चलते हैं फीमेल infertility की तरफ। अब जैसे मैंने प्रॉब्लम्स बताए कि आप नेचुरली कंसीव नहीं कर पा रहे हो, या फिर आप कंसीव कर पा रहे हो लेकिन गर्भधारणा हो नहीं रही है, इम्प्लांटेशन आपका नहीं हो रहा है, या फिर आपके रिपीटेड मिसकैरेजेस हो रहे हैं। इसका पूरा रूट जाता है कि गर्भ को शुद्धि की ज़रूरत है, मतलब शरीर को और मन को शुद्धि की बहुत ज़रूरत है। अब ये हम कैसे कर सकते हैं? नंबर वन, स्लीप। एंड इसका भी सोल्यूशन मैंने आपको बताया है। अगर आप नहीं अच्छी नींद ले पाते then it's very important to practice yoga nidra on a daily basis या at least four times in a week, ताकि आपके ऑर्गन्स बहुत डीप रेस्ट में जाए एंड आपका हार्मोनल सिस्टम धीरे धीरे खुद से ही रीसेट होने लगे। Being a female we are very mind dominant, तो you want to make sure कि आप मेंटली एंड इमोशनली खुद का ख्याल रख रहे हो। अब ये कैसे कर सकते हैं? जब आप थोड़ा सा आसन अभ्यास, थोड़ा सा प्राणायाम और ध्यान धारणा अपने लाइफ में लेके आते हो, अपने रूटीन में लेके आते हो, यू विल रियलाइज कि most of your problems are in the mind. नींद लेनी है, अच्छा खाना खाना है एंड एक्टिव लाइफस्टाइल रखनी है। जो भी आप मुझे देख रहे हो, most of you will be working women and mostly you will have a sedentary job. अब आप ये सोचो कि आप दिन के आठ से दस, कभी-कभी इवन सोलह घंटे अपने ऑर्गन्स पे बैठे हुए हो, अपने पेल्विस पे बैठे हुए हो। बहुत लोगों को तो आज तक ये भी नहीं पता है कि ठीक से बैठना कैसे है। एंड देन हम सारा प्रेशर डाल देते हैं हमारे पेल्विक फ्लोर पे। Most of the working women I meet, उनके हिप्स बहुत टाइट होते हैं। ये एक सेडेंट्री लाइफस्टाइल की वजह से भी है, बट सारा जो इमोशनल स्ट्रेस है वो हम स्टोर कर लेते हैं हमारे गर्भ में। ये बात समझनी है कि एनर्जी उसको जहाँ भी खाली स्पेस मिलेगी वो स्टोर हो जाएगी। एंड डेली बेसिस पे हम कौन सी एनर्जी जनरेट करते हैं? स्ट्रेस। एंड गर्भ, हमारा यूटरस, हमारा वूम्ब एक एम्प्टी स्पेस है, तो ये सारी एनर्जी वहाँ जाके बैठ जाएगी।
सो, जो भी लाइफस्टाइल की वजह से शरीर में दिक्कतें आ रही है, पंचकर्मा के थ्रू आपको सारा क्लेंजिंग कर लेना है पहले, एंड उसके बाद आपको आपकी जर्नी कंटिन्यू रखनी है ऑफ स्ट्रेंथनिंग। कंसीव करने के लिए एक मंत्र ज़रूर ध्यान में रखें, सौ मनस्य गर्भधारणा नाम। इसका मतलब यह है कि peace of mind causes production of garbh। मतलब जितना आप शांत मन से, शांत शरीर और दिमाग से कंसीव करेंगे, उतना जल्दी आपका conception होगा। इसी के साथ साथ संतान गोपाल मंत्र जो है बहुत सिग्निफिकेंट है in conceiving a divine child. ऐसे ही कुछ कई मंत्र हैं जो आयुर्वेद में दिए गए हैं, जो आप संभोग करने से पहले भी कर सकते हैं। ये बात ज़रूर याद रखिए कि आपकी मानसिक स्थिति उस वक्त क्या है, ये बहुत मैटर करती है। बहुत लोग संभोग करने के बाद बिस्तर से सीधा निकल जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना है, क्योंकि वो दिव्यता जो आप में आनी है, वो पॉजिटिविटी जो आपने एक दूसरे को देनी है कि हाँ अब गर्भधारणा हुई है शायद, इसका आपको समय ही नहीं मिलता। और औरत फिर से उसी चीज़ में फंस जाती है कि क्या इस बार कंसीव हुआ होगा। लेकिन आप सब जानते हैं कि अच्छे विचार करना, पॉजिटिव विचार करना, अफर्मेशंस करना, ये कितनी पावरफुल प्रैक्टिसेस हैं। तो आप सिर्फ उस एक ख्याल के साथ, एक सोच के साथ आपकी पूरी fertility जर्नी को शिफ्ट कर सकते हो। इसके साथ साथ ये बहुत ज़रूरी है आप जानो कि आपकी फर्टाइल विंडो क्या है। Garbh sanskar शास्त्र बोलता है कि अमावस्या और पूर्णिमा, इन दिनों पे गर्भधारणा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मून जो है वो हमारे माइंड को रिप्रेजेंट करता है एंड there are chances कि मेंटल डेवलपमेंट जो है बेबी का वो फुल्ली ना हो पाए अगर वो उन दिनों पे कंसीव होता है। उसी के साथ साथ बहुत औरतों को ये भी नहीं पता कि फर्टाइल विंडो क्या है और वो ओव्यूलेट कब कर रही है, विच इज़ उनके जो एग्स है वो कब रिलीज़ हो रहे हैं। तो इसके लिए आप बहुत आसानी से पीरियड कैलेंडर जो आते हैं, जो ऐप्स आते हैं, आप इनको यूज़ करके आपकी जो फर्टाइल विंडो है आप देख सकते हो और मेक श्योर कि आप उसी समय पे एक्टिव हो या आपका संभोग जो है वो उस विंडो में हो रहा हो। मेडिकल एडवाइस कॉमनली ये कहती है कि जब तक नहीं हो रहा है तब तक बस ट्राई करो, लेकिन हमारा शास्त्र ये कहता है कि जब आप बार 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 ट्राई करोगे <clears throat> आपका मन भी नहीं लगेगा और दूसरा आपका शरीर और उसमें जो अवयव है उनमें बिल्कुल भी प्राण नहीं होंगे। सो ये समझना है कि कंसीव करने के लिए सिर्फ फर्टाइल विंडो में एक्टिव होना बहुत ज़रूरी है, ना कि बाकी समय। अगर आपको बहुत समय से दिक्कत आ रही है, आप बहुत समय से ट्राई कर रहे हो फिर भी आपको कंसीव नहीं हो रहा है, तो एज एन एक्सपर्ट मैं आपको कह रही हूँ कि आप 90 डेज़ के लिए ब्रह्मचर्य का पालन करके देखो।
जब आप ब्रह्मचर्य का पालन कर रहे हो, उसी समय ये जो चीज़ें हमने बात की, आपकी नींद, आपका खाना पीना और थोड़ी सी एक्टिव लाइफस्टाइल, इसी के साथ साथ <clears throat> अगर आपको बहुत दिक्कतें आ रही हैं, आप योग अभ्यास ज़रूर करें। जब आप ये करोगे उन 90 दिनों में, तो इसके बाद जब आप ट्राई करोगे, आपके चांसेस बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंटली हाई हो जाते हैं, क्योंकि शरीर में उतनी जान अब आ चुकी होती है। एंड शुक्र धातु जो है, रिप्रोडक्टिव फ्लूइड्स, इनको सबसे ज़्यादा समय लगता है टू रिजुविनेट इटसेल्फ। सो ये जो ब्रेक आप दोगे उसमें ये होगा कि आपके सप्त धातुओं में से शुक्र धातु जो सबसे लास्ट है उसको मैक्सिमम नरिशमेंट मिलेगी, क्योंकि आपने इन दिनों में उनको छेड़ा नहीं है बिल्कुल भी। जब ये हो जाएगा then you are completely equipped to conceive naturally. 90 दिन आप ये प्रैक्टिसेस करो एंड देन ट्राई। इस, इसमें ये हो जाएगा कि आपकी हार्मोनल प्रोफाइल कंप्लीटली इम्प्रूव हो जाती है, जिस वजह से स्पर्म क्वालिटी भी इम्प्रूव होगी, एग क्वालिटी भी इम्प्रूव होगी। And not just this, because आपने कुछ स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस भी की है, जो गर्भधारणा होगी आपकी वो बहुत दिव्य होगी। यानी कि हम एसेंशियली तीन प्रकार के सोल्स अट्रैक्ट करते हैं हमारे गर्भ में, एंड डिपेंडिंग ऑन हमारा आहार, व्यवहार, विचार कैसा है, हम उसी फ्रीक्वेंसी को, उसी सोल को अट्रैक्ट करेंगे। सो ये भी हो सकता है कि आपको दिक्कतें इसलिए आ रही हैं क्योंकि आपको पहले खुद पे काम करना है, not just to conceive but actually become good parents, क्योंकि ये दो बहुत अलग चीज़ें हैं। कंसीव बहुत लोग कर लेते हैं, बट इससे ये सिग्निफाई नहीं होता कि उनका बच्चा बहुत हेल्दी ही होगा, दिव्य ही होगा, इंटेलिजेंट ही होगा, वाइज ही होगा। तो जब आप अपने वात, पित्त, कफ और सप्त धातुओं पे काम करते हो, यू मेक श्योर कि जब आपका एग एंड स्पर्म फर्टिलाइज हो रहा है, you create the best and the strongest combination of it, क्योंकि वो फाउंडेशन है जो गर्भ में बढ़ने वाला है। सो, बात करते हैं कुछ ऑब्स्टेकल्स की जो आपके conceiving जर्नी को ब्लॉक करता है। सबसे कॉमन है हाइपोथायरॉयड या हाइपरथायरॉयड। आपको ये समझना है कि अगर आपका थायराइड मालफंक्शन कर रहा है तो हम इसको तीन एंगल से देखते हैं, एक फिजिकली, एक mentally, emotionally and spiritually also. Physically अगर देखा जाए तो you just two things if you work on, जो है getting enough vitamin D and having good protein content in your meals.
अगर आप ये दो चीज़ें कर लेते हो along with getting really good amount of sunlight, तो आपका धीरे धीरे आप देखोगे कि आपका थायराइड स्टेबल हो रहा है। आप जो भी मॉर्निंग में पिल लेते हो उसकी स्ट्रेंथ कम हो हो के इवेंचुअली वो निकल जाएगी। लेकिन इसके साथ योग अभ्यास बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ऑर्गन लेवल पे एंड एंडोक्राइन लेवल पे हमें उस चीज़ को ताकत देनी है जो योग अभ्यास से होगा। तो ज़रूर आसन और प्राणायाम करना ही करना है। अगर आप कंप्लीट बिगिनर हो देन सेतु बंधासन, विपरीत करनी, लायंस ब्रेथ, उज्जाई प्राणायाम, ये चीज़ें, इन चीज़ों पे आपको कोर फोकस करना है और इनको डेली प्रैक्टिस करना है। Fish pose again is a very good practice if you want to really stimulate your thyroid. अगर मेंटली, इमोशनली एंड स्पिरिचुअली हम देखें तो thyroid is also a problem when it comes to communication, expressing yourself and perceiving certain situations in life. तो यहाँ पे प्राणायाम और थोड़ा सा ध्यान, मेडिटेशन प्रैक्टिस आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगी। जब हम लंबे समय तक हमारे इमोशंस सप्रेस करते हैं, हम कुछ बोलना चाह रहे हैं, कुछ एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं, पर हम नहीं करते या नहीं कर पाते, तो हमें ये ब्लॉकेज होने लगता है एंड धीरे धीरे थायराइड फंक्शन जो है वो कम होने लगता है या एकदम ज़्यादा होने लगता है। इसके लिए ये भी बहुत ज़रूरी है कि आपको आपका हाइपोथैलेमस, आपकी ब्रेन की हेल्थ बहुत अच्छी हो एंड उसके लिए इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप इन्वर्जन्स प्रैक्टिस करो, समथिंग एज सिंपल एज अधोमुख श्वानासन। अब प्रॉब्लम ये हो जाती है कि इसको कितना देर करना है। कोई भी आसन आप ले लो, आपको कम से कम तीन से पाँच मिनट तक उसको करना है और उसमें अपनी सांसों का अभ्यास करना है। उसमें जब आप डीप ब्रीदिंग करोगे और मन को शांत करने की कोशिश करोगे, वो आसन काम करने लग जाएगा। अपने करियर में मैं बहुत कॉमनली देख रही हूँ कि पीसीओडी, पीसीओएस, एंडोमेट्रोसिस और फाइब्रॉइड, ये सारे एक स्पेक्ट्रम की बीमारियाँ हैं and this is essentially a disorder, it's not a disease. इसका मतलब कि पेल्विक फ्लोर में circulation, blood circulation and oxygenation, ये दो चीज़ें नहीं हो रही है। The moment you fix this, you will start seeing release. At the same time ये जो है थोड़ा सा हम देखते हैं बहुत कॉमनली इन योगिक एस्पेक्ट कि जब आप बहुत ज़्यादा मैस्कुलिन एनर्जी में जी रहे होते हो and you don't allow yourself enough relaxation time, then आपको पीसीओडी, पीसीओएस जैसी चीज़ें होने लगती हैं। And if you continue to just keep on hustling, hustling, hustling all the time without taking breaks, without taking care of yourself in between, तब धीरे धीरे जाके ये चीज़ें एंडोमेट्रोसिस, फाइब्रॉइड्स में डेवलप हो जाती है।
बहुत बार ये भी देखा गया है कि if you have ever been a victim of any kind of sexual assault, then उससे रिलेटेड जो फियर्स और ट्रॉमाज होते हैं, इस वजह से भी एंडोमेट्रोसिस और फाइब्रॉइड जैसी चीज़ें उभर के आती है। हम एक ही सोल्यूशन चाहते हैं कि हम वो एक दवाई खा लें और ये चीज़ें जो हैं वो कम्प्लीटली निकल जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता है क्योंकि ये चीज़ें डेवलप होने में माइक्रोस्कोपिक लेवल पे और सेल्यूलर लेवल पे बहुत समय लगा है, तो इनको जाने में भी बहुत समय लगेगा। और ये इसीलिए नहीं हो रहा है कि something is wrong with you physically, ठीक है। तो बहुत बार ऐसे होगा कि स्ट्रेस या ट्रॉमा या negative thinking always generally manifests as diseases और डिसऑर्डर्स इन द बॉडी। तो फॉर फीमेल स्पेशली मैं बार बार यही दोहराऊंगी कि चाहे वो Garbh Sanskar हो या just healing yourself, it's very important कि आप सबसे पहले आपके इमोशनल और मेंटल ट्रॉमास को रिलीज़ करो और खुद को कम्प्लीटली फ्री करो। Connect with your own feminine energy and you will start seeing naturally कि क्या गड़बड़ हो रही है, क्या गलत जा रहा है। ये इसीलिए भी होता है जब आप बहुत सारा जंक फूड खाते हो एंड पीसीओएस, पीसीओडी इन चीज़ों में देखा गया है कि बॉडी में इन्फ्लेमेशन बहुत हाई होता है। तो एक और चीज़, अगर ऑलरेडी केमिकली इश्यूज हो रहे हैं बॉडी में तो आपको ऐसा कोई भी खाना नहीं खाना है जिसमें और आर्टिफिशियल केमिकल्स हो या हार्मोन्स हो। And this is the only reason कि आपको बोलते हैं कि आप मीट मत खाओ, जंक फूड, प्रिजर्वेटिव वाला खाना मत खाओ, स्पेशली चिकन, एग्स ये अवॉइड करो। आपको ये उसके बीच की बात आप समझो कि जिन भी चीज़ों में हार्मोन्स हैं अलग से एंड जिन भी चीज़ों में आर्टिफिशियल प्रिजर्वेटिव्स डाले हुए हैं, वो आपके शरीर में जाके इंटरैक्ट तो करेंगे एंड उसी से आपका शरीर बन रहा है। तो जैसे मैंने कहा कि शुक्र धातु या reproductive system is the last system जिसको नरिशमेंट मिलती है। एंड वहाँ पे भी जब हम अच्छा खाना नहीं खा रहे हैं एंड हम बहुत ज़्यादा बेकरी प्रोडक्ट्स लेते हैं, बहुत ज़्यादा प्रोसेस फूड खाते हैं, तो अच्छे हार्मोन्स सिक्रीट नहीं होंगे। आजकल आप देख रहे होंगे कि हर योगा इन्फ्लुएंसर या योगा टीचर आपको ये बोलने पे तुला हुआ है कि आप ये चार आसन कर लो, आप प्रेग्नेंट हो जाओगे, आप ये चार प्राणायाम कर लो, आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी, आप कम्प्लीटली फर्टाइल हो जाओगे। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो जब तक आप पूरी बॉडी की प्रैक्टिसेस नहीं करते, स्पेशली अगर आपको बहुत समय से दिक्कत आ रही है, देन अंडरस्टैंड कि सिर्फ पेल्विक फ्लोर एंड सिर्फ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को एड्रेस करके काम नहीं बनेगा, क्योंकि उनमें तो सिम्टम्स आ रहे हैं, रूट प्रॉब्लम ये कहीं और है। तो इस वजह से मैं सबसे ये विनती करती हूँ कि आप पूरे शरीर का अभ्यास करेंगे तब जाके आपको बहुत तुरंत रिजल्ट्स भी आएंगे। तो आज जोश टॉक आशा के मंच से मैं आप सभी महिलाओं को एक ही विनती करना चाहती हूँ कि सबसे पहले आप ये मत सोचिए कि आपके साथ कुछ गलत हो रहा है।
हर चीज़ का सल्यूशन है। एंड अगर आप Garbh Sanskar में से गर्भ शुद्धि एंड गर्भधारणा इन पे फोकस करोगे, इनके प्रैक्टिसेस करोगे, तो आप बिल्कुल नेचुरली conceive कर सकते हो।